इन दिनों एक ऐसा विक्ति है जो रात और रात इतना मशूर हो गया कि उसकी बाते हर जगा होने लगी 27 साल उमर का ये विक्ति धिरेंद्र शास्त्री या भागेश्वर धाम कहे लो इस विक्ति ने महस कुछी दिनों में सोशल मीडिया और न्यूस चैनल को हिला कर रख दिया आखिर कौन है ये विक्ति और आज इसके बारे में इतनी बाते क्यों हो रही है और आखिर ये विक्ति कैसे इनसानों के माइंड को रीड कर सकता है लेकिन कि ये इनसानों को दिमाग को सच में पढ़ी भी सकता है या महज ये एक ड्रामा है आज इसी चीज़ के बारे में इस वीडियो में बात करने बाता है और इस वीडियो में हावा में बातें नहीं की जाएगी बलके आपको कुछ ऐसे एविडेंस और पुरूफ बताऊंगा जिसे देखकर आफ भी हैरान रह जाओगे सबसे पहले तो लोगों के मताबिक इस बाबा की दो खासियत है सबसे पहली ये लोगों का दिमाग पढ़ सकते है और दूसरी ये बाबा बहुत बगाता है लेकिन हमें ये ग्याद था तो जब हम दरबार में बैठे थे तब दो परचे बनाकर हमने पहले ही रख लिये थी एक प्यक्ती परिक्षा लेने आएगा बीच में डोकेगा बत्तर मीची करेगा नालाएक है उसको बुलाने की आओ सकता नहीं ठिकाने लगा भी देना है आसिरबाद टीम मोजोस्क से आएगा बाबा ने तीन बार उससे अपने चैनल का नाम पुचा लिकिन फिर भी अपने परचे पर चैनल का नाम ही गलत लिग दिया चैनल का नाम है मोजोस्टोरी और बाबा कह रहे है मोजोस्को तो आखिर जो वेक्ती दिमाग को पढ़ने में आखिर इतना जादा परफेक्ट हो सकता है वो इतनी छोटी गलती कैसे कर सकता है दोस्तों इन बाबा के बारे में लोगों का ये मनना है कि वहाँ पर अगर कोई शक्त जाता है तो बाबा उससे पहले कभी मिले नहीं होते और ना ही वो सारे सवाल प्रिप्लैंड होते है लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये पूरा का पूरा शो प्रिप्लैंड है तो कि आप मेरी बात पी यकिन करोगे जैसे कि आप सबी को पता होगा कि बागेशवर धाम कभी भी इंटर्विव के दोरान जनरलिस्ट को अपने प्रसनल सवाल करने का मौका नहीं देते बलके उनके आशरम में ही ये सारे चीज़े होती है लेकिन जब एक जनरलिस्ट वहाँ पर पहुचा तो बागेशवर की टीम ने उन्हें ये कहा कि हम जो सवाल पूछेंगे वही सवाल को आपने स्टेश पर पूछना अगर आपको यकीन ना है तो आप ये वीडियो देख सकते है इस परचे में एक भी जानकारी ऐसी एक्सक्लूजिव नहीं है जो देंदर कृष्ण शास्त्री की टीम को मैंने या मेरी टीम ने एक दिन पहले नहीं बताई थी अच्छा एक और चीज़ आपने कई सारी वीडियो में देखा होगा कि ये जो बाबाजी है ये रेंडमली पब्लिक में से किसी भी एक वेक्ति को उठा करके ये बोलते है कि आप इस पब्लिक में से किसी भी एक रेंडम वेक्ति को चुन लीजिए और मेरे पास जो पढ़चा होगा इसमें उस वेक्ति का ही नाम लिका होगा और इसकी सारी परिशानिया लिखी होगी मोजो स्टोरी की ये जनरलिस्ट ने भी सेम बात कही बाबा जी से कि मैं यहाँ पर किसी भी एक वेक्टी को रेंडम ली सिलिक करता हूँ और आप उसके बारे में बताईए लेकिन बाबा जी ने किलियरली साफ अलफाज में उसे मना कर दिया और उस जनरलिस्ट को ही स्टेज पर भुला लिया अब आप सोचोगे कि बाबा जी ने इसके बारे में भी बड़ा कुछ बताया होगा इसका दिमाग पढ़ लिया होगा लेकिन आप यहाँ पर भी गलत हो बाबा जी यहाँ पर सिर्फ वही बातों को बता पाए है जो इस जनरलिस्ट ने पहले से उनकी टीम को बता रखी थी ज़रा इस परचे को गोड़ से देखिये यहाँ पर जो उपर की तरफ लिखा हुआ है उसमें और नीची की तरफ जो दो लाइन लिखी है उसमें काफी फरक है और इससे पहले भी एक दफ़ा बाबा जी का सौफटरी क्रेश हो गया ज़रा इस वीडियो को देखिये इस वीडियो में भागेश्वर बाबा किसी नीरज नाम के पीली शट वाले आदमे को बिलाते है लेकिन जब या आदमी आता है तो किस हिसाब से आपको यह पीली शट दिखाई दे रही है यह इतनी बड़ी गल्ती कैसे कर सकते हो बाबा जी हीन हो सकता है कि इस वीडियो को देखने के बाद भी बाबा जी के भक्त को इस वीडियो पर यकिन ना है चलिए अब ज़रा इस वीडियो को देखते है जिसमें किलियर ली बाबा जी इतनी बड़ी भूल करते है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे अब ज़रा इस वीडियो को देखिए इस वीडियो में यह औरत साफ कहती है कि मेरी शादी पैसे दे कर हुई है जिसका मतलब साफ है कि ये एक arranged marriage है इसकी शादी इसके माबाप की मर्जी से ही होई है लेकिन बाबाजी का software है कि जो बारबर crash ही हुआ जा रहा है बाबाजी यहाँ पर बोलते है कि तुम दोनों ने love marriage की है और इसलिए आप लोगों का ब्याट टिक नहीं रहा है जबके इस ओरत ने साफ साफ कहे दिया है कि ये शादी उनके माबाप की मर्जी से हुई है पैसे देकर हुई है इतना ही नहीं यह जब बाबाजी कहते है कि तुम लोगों ने अपनी पसंद से शादी की है तो ये औरत साफ साफ मना करती है लेकिन बाबाजी बार बार उनकी कोट मेरेज करवा रहे है और इसके बाबाजी को बाहर जाकर काफी ज़्यादा बुरा बला कहा क्योंकि बाबाजी इसका माइंड ही नहीं पड़ पाए और बदनाम कर दी हुग अगा चलिए अब आपको कुछ लो बजेट एक्टर्स की एक्टिंग बताते है अब जरा इस वीडियो को देखिए जिसमें इतनी सारे भीड में से बाबाजी पीचे किसी एक शक्स को आगे की तरफ लाते है जबके वहाँ पर पहले से इतने सारे लोग खड़ेते लेकिन बाबाजी उन सब को चीरते हैं उस आदमी को अपने साथ उसके उपर से कुदा कर अपने साथ ले जाते है अब इस लोग बजट गोइंदा की जरह एक्टिंग को देखिए लेकिन अभी भी कोई हैरानी के बात नहीं है चौकाने वाले बात तब है जब 2022 में बाबा ने इसी शक्स को भीड में से चीरता हुआ वापस से स्टेज पर लागा वहां पर हजारों लोगों की इतनी संक्या होती है लेकिन बापा जी को यही एक शक्स दिखाई दे रहा है बार बार अब जरा इन भाई साब को भी देख लीजिए और इनके एक्टिंग को भी देख लीजिए असल में इन अंकल के अंदर जो भूत कुसा है न वो काफी मॉडन जवाने का है इसी लिए तो वो माईक को उठा करके बाते कर रहा है अच्छा इन बाबाजी के पास एक सेनपती भी है जो कि लोगों को मार लगाता है जैसे कि बाबाजी उसे बार-बार कहते रहते है कि मार लगाई जाए जाए इन सारी वीडियो उसको देखकर साफ पता चलता है यह सेनपती बाबाजी के बोलने के बाद ही मार लगाता है मतलब बाब साफ है कि यह सेनपती बाबाजी के आदेश के बाद ही मार लगाता है चाहे फिर वो कोई भी इंसान हो लेकिन अब जरा इस वीडियो को देखिए यहाँ पर एक वेक्ति आपको दिखाई दे रहा होगा जिसे हिंदी नहीं आती और बाबाजी वहाँ पर कह देते है कि इसे मार लगाई जाए लेकिन वो आदमी को कुछ ही नहीं हो रहा था या तो सेनापती हिंदी भूल गया या ये आदमी अपनी स्क्रिप्ट भूल गया चलो सेनापती फिर से मार लगाऊ और इसी तरह से बिलकुल एक सेम केस हुआ और इस लेडिस में भी जिन घुसे हुए थे तो इस बाबाजी ने यहाँ पर भी कहा कि इन्हें मार लगाई जाए मार लगाई जाए मार लगाई जाए लेकिन या नहीं समझ भी नहीं आता कि इनका सेनापती जो है इन्हें फॉरेनर लोगों से इतनी का तकलीफ है भाई यह मार क्यों नहीं लगाता है यार इस वीडियो को बनाने का मकसद किसी भी रिलेजिन को ठेस पहुचाने का बिलकुल भी नहीं है और नहीं यहाँ पर किसी भी मख़ब के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर बात की जा रही है एक बाबाजी के बारे में और यह वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए सवाल है जो कि इन बाबाजी की बातों को सच मानते हैं और इन बाबाजी के बारे में आपका क्या कहना है नीचे कॉमेंट्स में ज़रूर बताना आज के लिए बस इतना ही फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में